Pitru Paksha 2023 कब है? पितृपक्ष कितने दिनों का होता है? पितृपक्ष में क्या क्या वर्जित है, क्या क्या नहीं करना चाहिए। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। Pitru Paksha 2023 date, पितृ पक्ष कब से होंगे शुरू, जाने डेट, तिथियां और पितरों के तर्पण का महत्व। Pitru Paksha 2023 date, पितृ पक्ष यानी श्राद्ध का हिंदू धर्म में विशेष महत्व होता है। पितृपक्ष की शुरुआत कब होगी, पितृपक्ष में क्या करें, नियम और महत्व। पितृपक्ष 2023 कब है? पितृपक्ष पितरों को समर्पित है। इस दौरान पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध किया जाता है। पंचांग के अनुसार पितृपक्ष की शुरुआत भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि से शुरू होती है और आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि पर इसका समापन होता है। पितृपक्ष यानी श्राद्ध का हिंदू धर्म में विशेष महत्व होता है। पितृपक्ष की शुरुआत इस साल 29 सितंबर 2023 से शुरू हो रही है। इसका समापन 14 अक्टूबर को होगा। पितृपक्ष में श्राद्ध का महत्व। पितृपक्ष के दौरान पूर्वजों को श्राद्ध पूर्वक याद करके उनका श्राद्ध कर्म किया जाता है। पितृपक्ष में पितरों को तर्पण देने और श्राद्ध कर्म करने से उनको मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दौरान न केवल पितरों की मुक्ति के लिए श्राद्ध किया जाता है, बल्कि उनके प्रति अपना सम्मान प्रकट करने के लिए भी किया जाता है। पितृपक्ष में श्राद्ध पूर्वक अपने पूर्वजों को जल देने का विधान। श्राद्ध का अर्थ श्रद्धा पूर्वक अपने पितरों को प्रसन्न करने से है। पितृपक्ष 2023 कब से शुरू? हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल 29 सितंबर से पितृपक्ष की शुरुआत हो रही है। वहीं इसका समापन आश्विन कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को हो जाता है। अमावस्या तिथि इस बार 14 अक्टूबर को पड़ रही है। पितरों की शांति के लिए यमराज देते हैं जीवों को मुक्ति। सनातन मान्यता के अनुसार जो परिजन अपना देह त्याग कर चले गए हैं, उनकी आत्मा की तृप्ति के लिए सच्ची श्रद्धा के साथ जो तर्पण किया जाता है उसे श्राद्ध कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि मृत्यु के देवता यमराज श्राद्ध पक्ष में जीव को मुक्त कर देते हैं ताकि वे सौ जन्मों के यहाँ जाकर तर्पण ग्रहण कर सके। जिस किसी के परिजन, चाहे वे विवाहित हो या अविवाहित हो, बच्चों हो या बुजुर्ग, स्त्री हो या पुरुष, पुरुष उनकी मृत्यु हो चुकी है, उन्हें पितृ कहा जाता है। पितृ पक्ष में मृत्यु लोक से पितृ पृथ्वी पर अपने और अपने परिवार के लोगों को आशीर्वाद देते हैं। पितृ पक्ष में पितरों की आत्मा की शांति के लिए उनको तर्पण किया जाता है। पितरों के प्रसन्न होने पर घर पर सुख शांति आती है। तिथि अनुसार पिंडदान। पितृपक्ष में हर साल पितरों के नियमित पिंडदान, तर्पण और हवन आदि किया जाता है। सभी लोग अपने अपने पूर्वजों की मृत्यु की तिथि के अनुसार उनका श्राद्ध करते हैं। माना जाता है कि जो लोग पितृपक्ष में पितरों का तर्पण नहीं करते उनके पितृदोष लगते हैं। श्राद्ध करने से उनकी आत्मा को तृप्ति और शांति मिलती है। वे आप पर प्रसन्न होकर पूरे परिवार को आशीर्वाद देते हैं। हर साल लोग अपने पितरों की आत्मा की शांति के लिए गया जाकर पिंडदान करते हैं। पंद्रह दिन देरी से शुरू होंगे पितृपक्ष। इस बार पितृपक्ष की शुरुआत 29 सितंबर से हो रही है और 14 अक्टूबर 2023 को ये समाप्त होंगे। पितृपक्ष भाद्रपद मास की पूर्णिमा से शुरू होंगे और आश्विन मास की अमावस्या तक चलते हैं। इसे सर्व पितृ अमावस्या कहते हैं। अधिक मास की वजह से इस साल सावन दो महीने का है। इसी वजह से सभी व्रत त्यौहार बारह से पंद्रह दिन देरी से पड़ेंगे। आमतौर पर पितृपक्ष सितंबर में समाप्त हो जाते हैं, लेकिन इस साल पितृपक्ष सितंबर के आखिरी में शुरू होंगे और अक्टूबर के मध्य तक चलेंगे। नहीं होते हैं मांगलिक कार्य। पितरों के समर्पित इन दिनों में हर दिन उनके लिए खाना निकाला जाता है। इसके साथ ही उनकी तिथि पर ब्राह्मणों को भोज कराया जाता है। इन पंद्रह दिनों में कोई शुभ कार्य जैसे गृह प्रवेश, कान छेदन, मुंडन, शादी विवाह नहीं कराए जाते। इसके साथ ही इन दिनों में न कोई नया कपड़ा खरीदा जाता है और न ही पहना जाता है। पितृपक्ष में लोग अपने पितरों के तर्पण के लिए पिंडदान भी कराते हैं। श्राद्ध की तिथि उनतीस सितंबर पूर्णिमा श्राद्ध, तीस सितंबर प्रतिपदा श्राद्ध, द्वितीया श्राद्ध, एक अक्टूबर तृतीया श्राद्ध, दो अक्टूबर चौथी श्राद्ध, तीन अक्टूबर पंचमी श्राद्ध, चार अक्टूबर षष्ठी श्राद्ध, पाँच अक्टूबर सप्तमी श्राद्ध, छः अक्टूबर अष्टमी श्राद्ध, सात अक्टूबर नौमी श्राद्ध, आठ अक्टूबर दसवीं श्राद्ध, नौ अक्टूबर एकादशी श्राद्ध, ग्यारह अक्टूबर द्वादशी श्राद्ध, बारह अक्टूबर त्रयोदशी श्राद्ध, तेरह अक्टूबर चतुर्दशी श्राद्ध, चौदह अक्टूबर सर्व पितृ अमावस्या।
हेलो एवरीवन, कैसा लगा आप सभी को हमारा ये पितृ पक्ष वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। जितना हो सके संभव मैंने आप लोगों को डिटेल्स में बताया है। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो, छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.